Hey guys, आज मैं दोबारा आ गई हूँ अपने एक नए vlog के साथ। अभी टाइम है अर्ली मॉर्निंग का और अभी बस दस पंद्रह मिनट पहले ही मैं अभी उठी हूँ। उठते ही फ्रेश होकर आ गई हूँ सीधे किचन में। फिलहाल कर रही हूँ अपनी ड्रिंक रेडी, जिसमें जीरा, अजवाइन और एक चुटकी हल्दी है। जीरा अजवाइन को मैंने रात को ही भिगो दिया था। एक तरफ रेडी हो रही है ड्रिंक और एक तरफ मैं ये दलिया रिफ़िल कर देती हूँ डब्बे में, क्योंकि रात को ना मैंने ये दलिया भून कर रख दिया था, जिससे यह पूरा साल भी ख़राब नहीं हो पाएगा। मतलब गरम गरम हमें नहीं रिफ़िल करना है, भुनने के बाद यह बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए। मेरा डब्बा छोटा पड़ गया था तो मैंने बड़े डब्बे में उसको डाल दिया है। फ़िलहाल ड्रिंक भी रेडी हो गई है। अब इसको मैं छान लेती हूँ और आराम से बैठ के करूँगी इंजॉय। गाइस, ये ड्रिंक मैं रोज़ नहीं लेती, जैसा भी टाइम होता है, समय होता है, उसके अकॉर्डिंग ले लेती हूँ। कभी गर्म पानी, कभी धनिया उबाल के, कभी जीरा उबाल के और कभी धनिया जीरा अजवाइन, ऐसे यानी कुछ भी मैं ले लेती हूँ। फ़िलहाल जो अजवाइन जीरे का मैंने काढ़ा बनाया था वो मैंने पी लिया है और अब मैं आ गई हूँ दोबारा किचन में, क्योंकि मुझे उबलने रखने हैं आलू, मतलब ब्रेकफास्ट बनाने के लिए तैयारी करनी है। तो एक तरफ मैं आलू उबलने रख दूँगी और एक तरफ मैं बाकी छोटे मोटे अपने काम करती रहूँगी। चलिए, आलू उबलने मैंने रख दिए हैं और देखिए अभी टाइम हुआ है पौने छः बजे का। फ़िलहाल बेटा सोया हुआ है उस रूम में, तो फ़िलहाल मैं अपना काम इस रूम से करना स्टार्ट करूंगी। वैसे भी आज बेटे की छुट्टी है तो बस उसको सुबह सुबह मैं नहीं उठाऊंगी। हो सकता है कि जब तक मैं इस रूम का करूं, इधर उधर का सामान उठाऊं, तब तक वह उठ जाए। इस रूम में बहुत ज़्यादा सामान नहीं फैला हुआ था, जो भी था वो मैंने रख दिया है। और सबसे पहले मैं हमेशा की तरह बेड संवारना पसंद करती हूँ। वैसे तो ये चादर बहुत ज़्यादा गंदी नहीं, मतलब ऐसा कुछ था नहीं झाड़ने की इसको ज़रूरत थी, लेकिन आजकल गाइस फिर भी लाल चींटियाँ कहीं कहीं नज़र आ जाती हैं तो उनसे मुझे बहुत डर लगता है। तो बस इसीलिए मैं चादरों को झाड़ ही देती हूँ, चाहे वो गंदी भी हैं चाहे नहीं है। आप बैकग्राउंड में सुन भी रहे होंगे कि आलूओं को सीटी भी आ रही है। मेरे कहने का मतलब है कि मैं आपको जो भी दिखाऊंगी बिल्कुल रियल दिखाऊंगी गाइस। मैंने एक रूम सेट कर दिया है लेकिन बेटा अभी तक नहीं उठा है, तो मैंने सोचा अभी दीवान पे आज बहुत सारा सामान फैला हुआ है तो मैं इसको समेट देती हूँ पहले। हम मतलब पिछले कल ही गए थे डी मार्ट, तो वहाँ से हम कुछ सामान जो लेकर आए थे काफ़ी हमने समेट दिया था और काफ़ी रह गया था, तो बस मैं फ़िलहाल वही समेट रही हूँ और बस फिर इस चादर को भी झाड़ कर अच्छे से बिछा दूँगी।
दीवान भी मैं सेट कर आई हूँ और भी जो इधर उधर सामान फैला हुआ था वो भी मैं सब उठा आई हूँ, लेकिन फिर भी मेरा बेटा अभी तक सोकर नहीं उठा है। तो अब मैं ये सोच रही हूँ कि फ़िलहाल ये चादर मैं बाद में झाड़ दूँगी। जो भी बेड के ऊपर सामान फैला था वो मैंने सब उठाकर रख दिया है, मतलब ठिकाने लगा दिया है। और बस अब मैं ले आई हूँ झाड़ू। अभी तक तो पंखा चला हुआ था, लेकिन अब मुझे झाड़ू लगानी है तो मुझे पंखा बंद करना पड़ा है। तो बस कोई बात नहीं, पंखा बंद करने की वजह से अगर बेटा उठ भी जाएगा तो वैसे भी उसको उठना ही है। चलिए खैर फटाफट से इस रूम में मैं झाड़ू लगा देती हूँ और पंखा चला देती हूँ। एक रूम में मैं झाड़ू लगा आई हूँ और अब मैं आ गई हूँ दूसरे रूम में। गाइस हमारा बहुत बड़ा घर तो नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे झाड़ू लगाने में एक से डेढ़ घंटा तो लाजमी लग ही जाता है। इसीलिए मैं अक्सर अपने व्लॉग्स में बोलती हूँ कि मेरा शेड्यूल एक जैसा बिल्कुल भी नहीं रहता, क्योंकि आज बेटे की छुट्टी है, हस्बैंड भी मतलब अभी ड्यूटी से आने वाले हैं मॉर्निंग में, तो इसीलिए जिस वक्त मैं रोज़ नाश्ता बना रही होती हूँ और इस वक्त मैं आज झाड़ू लगा रही हूँ। अदरवाइज़ जब मेरे हस्बैंड ने और मेरे बेटे ने सुबह अर्ली मॉर्निंग ही स्कूल या ड्यूटी जाना होता है तो मैं उनके जाने के बाद झाड़ू लगाती हूँ। फिलहाल मैं अंदर सारे जगह झाड़ू मार कर ले आई हूँ और अब मैं मार रही हूँ सीढ़ियों पे झाड़ू। गाइस जितनी भी होम मेकर्स हैं, मतलब गृहिणियाँ हैं, सबका शेड्यूल सेम नहीं होता, लेकिन काम ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं। लेकिन ये है कि हम दूसरों को देख के प्रेरित तो होते हैं, लेकिन हम फिर भी अपने आप को कंपेयर नहीं कर सकते दूसरों से। यानी कि मैं आपको छोटा सा उदाहरण दे सकती हूँ। मेरी एक फ्रेंड है जिसे मैं अक्सर जब भी फ़ोन करती हूँ तो वो कहती है कि अच्छा तेरा काम तो हो भी गया, मेरा तो अभी ये काम भी बचा है, वो काम भी बचा है, तू ऐसा क्या करती है कि तेरा काम इतना जल्दी हो जाता है। इसका मतलब साफ है कि वो मुझे अपने आप से कंपेयर कर रही है। तो लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस, सबका शेड्यूल सेम नहीं है, सबके घर की बनावट, घर का साइज सेम नहीं है, बहुत सब कुछ अलग हो रहता है। हम अक्सर मतलब कभी कभार व्लॉग्स भी देखकर ऐसे प्रभावित हो जाते हैं कि पता नहीं ये लेडीज़ कैसे इतना काम कर लेती हैं, लेकिन गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको बिल्कुल रियलिटी दिखा रही हूँ, ऐसा जैसा मैं कर रही हूँ वैसा वैसा आपको दिखा रही हूँ। इतना सा काम यानी जो मैंने सुबह से आपको दिखाया है उसी काम में मुझे अभी आठ से साढ़े आठ हो चुके हैं, यानी दो घंटे मुझे इन कामों में लग चुके हैं। चलिए खैर फ़िलहाल इस दौरान बेटा भी उठ गया था, तो मैंने आपने देखा होगा उस रूम की चादर भी जो मतलब मैंने नहीं ठीक करी थी वो भी मैंने झाड़ कर बिछा दी है। और आज मैंने डस्टिंग करी नहीं है क्योंकि मुझे इतनी ज़रूरत नहीं लग रही थी, क्योंकि मुझे दिखावा तो दिखाना नहीं है कि मैं ये काम भी करती हूँ वो काम भी करती हूँ। मुझे आज ज़रूरत नहीं लगी तो मैंने डस्टिंग नहीं करी है। अभी मैं आई थी हाथ धोने, तो मैंने सोचा साथ साथ वॉश बेसिन भी साफ़ कर देती हूँ। और गाइज़ ये बात तो है, जो भी काम दिखे उसको साथ साथ निबेड़ लेना चाहिए, तभी काम ख़त्म हो पाता है। चलिए वॉश बेसिन भी साफ़ हो गई है, मैंने मुंह हाथ भी अच्छे से धो लिए हैं क्योंकि अब मुझे बनाना है ब्रेकफास्ट।
हस्बैंड भी ड्यूटी से आ गए हैं, हस्बैंड और बेटा नहा भी लिए हैं। फिलहाल मैं अपने ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ। आपने देखा था कि मैंने आलू सुबह ही उबाल लिए थे क्योंकि आज मुझे बनाने हैं आलू वाले सैंडविचेस। गाइस वैसे तो ये सब काम करने के बाद अभी मुझे पोछा लगाने का काम मतलब मेरा बचा हुआ था तो मुझे लगाना था पोछा, लेकिन हस्बैंड और बेटा दोनों ही नहा लिए हैं तो बस नहाने के तुरंत बाद उनको चाहिए होता है ब्रेकफास्ट, इसीलिए मुझे पोछा लगाना इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं लगा। फिलहाल मैं नाश्ता बनाऊंगी, उसके बाद पोछा लगाऊंगी। फिलहाल तो मैं धनिया साफ़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे बनानी है चटनी सैंडविचेस के लिए। सिंपल ग्रीन चटनी जो धनिया, प्याज, हरी मिर्च, अदरक डाल के बन जाती है। चलिए चटनी तो रेडी हो गई है। अभी मुझे सैंडविचेस के लिए मसाला तैयार करना है और मसाले में मैं आलू के साथ साथ गाजर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, अदरक, प्याज सब कुछ ऐड करने वाली हूँ। सबसे पहले मैंने प्याज और हरी मिर्चों को मतलब चॉपर कर लिया है और पैन में इसको हल्का सा सौते कर लेंगे और साथ साथ ही ऐड कर देंगे गाजर, शिमला मिर्च, अदरक भी अच्छे से चॉपर करके, और नमक, मिर्च और धनिया, जीरा पाउडर, यही सब, सब मसाले मैंने इसमें ऐड किए हैं। और आलू मैंने अच्छे मतलब पकाए नहीं है पैन में, मैंने सभी मसाले को आलू में डाला है। फिलहाल एक तरफ मैंने चाय भी बनने रख दी है और आलू को मैंने इसीलिए नहीं पकाया क्योंकि मेरे पास टाइम कम था। अगर मैं आलू को भी मसाले के साथ पकाती तो वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते और ठंडे होने में टाइम लग जाता। एक तरफ मैं नाश्ता रेडी कर रही हूँ और एक तरफ हस्बैंड और बेटा कर रहे हैं जोत बत्ती। यहाँ मैंने भी नाश्ता बनाने की तैयारी बिल्कुल कर ली है। मैंने ब्रेड के एक तरफ टमाटो केचप और एक तरफ हरी चटनी लगाऊंगी जो मैंने अभी रेडी करी थी, और बस फटाफट से बीच में आलू का मसाला भरेंगे और बना लेंगे सैंडविचेस। और गाइज मैं ये सैंडविचेस बटर से बनाने वाली हूँ, मतलब बटर से सेकने वाली हूँ। ये ना बटर से गाइज सेकते हैं तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट टेस्ट आता है, अच्छा टेस्ट आता है। और आज मेरे पास बटर अवेलेबल था तो मैं बटर यूज़ कर रही हूँ, अदरवाइज़ मैं देसी घी का इस्तेमाल करती हूँ। देसी घी से भी बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। और गाइस जिस पैन में मैंने मसाला बनाया था उसी पैन को मैंने सैंडविचेस बनाने के लिए भी यूज़ कर लिया है। चाय भी रेडी हो गई है, बस फटाफट से मैं हस्बैंड को और बेटे को नाश्ता करा देती हूँ, फिर मैं आपको आगे का दिखाती हूँ।
पहले जब मैं यहाँ पर आया था तो हम पैदल गए थे, लेकिन अभी आते समय मैंने देखा यहाँ पर रोपवे भी स्टार्ट हो गया, तो हम यहाँ से रोपवे लेंगे और ऊपर जाके भैरव जी के भी दर्शन करेंगे।
चलिए हस्बैंड की प्लेट लगा दी है, बेटा तो अपने क्राफ्ट में बिजी है तो उसको भी मैंने बोल दिया है फटाफट हैंड वॉश करो और ब्रेकफास्ट करो क्योंकि उसके बाद मुझे अपने ढेरों काम करने हैं।
होता है। अब हम क्या कर रहे हैं, ये रूट ले रहे हैं जो न्यू रूट है बाण गंगा जाने के लिए, और वहां से कटरा।
दोनों को मैं ब्रेकफास्ट करा आई हूँ और मैं भी कर आई हूँ। फ़िलहाल आज मुझे क्योंकि कपड़े भी धोने हैं तो मैं ऊपर आ गई हूँ कि एक तरफ मशीन में कपड़े चलते रहेंगे और एक तरफ मैं अपने बाकी काम करती रहूँगी। मैं नाश्ता करने के बाद बस जो सामान फैला हुआ था वो उठाकर आई हूँ, यानी किचन से। अब मैं किचन साफ़ नहीं करके आई हूँ। नीचे जाने के बाद मैं सबसे पहले किचन ही साफ़ करने की सोच रही थी, लेकिन जैसे ही मैं अंदर आई तो पता लगा सिलेंडर वाले का कॉल आया है कि सिलेंडर आने वाला है। इतनी देर में मैंने नाश्ता किया, छोटे मोटे और काम किए, कपड़े लगा कर आई, तो इतनी देर में हस्बैंड सो गए क्योंकि वो इवनिंग ड्यूटी करके आए थे। बार बार फ़ोन आने के कारण और सिलेंडर की आवाज़ के कारण उनको मजबूरी में उठना ही पड़ा।
हेलो, कंडा लेके आजा, कंडा है अंकल है।
सिलेंडर की आवाज़ तो बहुत ज़्यादा होती ही है, ऊपर से ही ये लोग बहुत तेज़ से चिल्ला रहे थे, मतलब आपस में बहुत तेज़ तेज़ बात कर रहे थे, जिसकी वजह से हस्बैंड को कच्ची नींद उठकर आना ही पड़ा। और गाइस ऐसे छोटे छोटे काम सुबह सुबह बहुत सारे होते हैं, मतलब वो सब काम दिखाए नहीं जा सकते। जैसे कभी दूध वाले भैया आ गए, कभी कूड़े के लिए आ गया, कभी जैसे अब ये सिलेंडर आ गया, और भी बहुत कुछ। तो चलो आधा घंटा ये गया। अब मैं फ़िलहाल आ गई हूँ किचन में। ऊपर मैं मशीन लगाए आई थी और रसोई में आने से पहले भी मैं एक बार दोबारा मतलब कपड़े देख आई थी ऊपर जाकर। और बस अब मैं कर दूंगी फटाफट से सारे बर्तन साफ और किचन साफ। मैंने आपको किचन साफ करते, बर्तन मांजते कुछ ही सेकंड्स में दिखा दिया है, लेकिन इसमें भी मुझे आधा से पौना घंटा लग ही गया था। हस्बैंड दोबारा नहीं सोए हैं और मुझे कह रहे थे कि तू बिल्कुल पसीने से भीग गई है, थक गई है, सबके लिए अच्छा सा मोजिटो बना लो। मैंने तो साफ मना कर दिया कि मेरे पास बहुत सारे काम बचे हुए हैं, मैंने वो भी करने हैं और मैंने किचन अभी अभी साफ करी है तो मैं कुछ नहीं बनाने वाली। बेटे ने बोला अच्छा आप बैठ जाओ, मैं और पापा बना कर लेकर आते हैं। और मुझे पता था अगर हस्बैंड और बेटा किचन में काम करेंगे तो दोबारा तूफान मचने वाला है। चलो, लेकिन फिर भी मैं बहुत ज़्यादा थकी हुई थी तो मैंने बैठने में ही अपनी भलाई समझी। चलिए खैर, इन लोगों ने मिलकर मोजिटो बना लिया है और मेरे हस्बैंड वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छा मोजिटो बनाते हैं। चलिए मोजिटो एंजॉय कर लिया है। उसके बाद हस्बैंड के पास आ गई थी एक कॉल, मतलब कुछ ज़रूरी काम से उनको बाहर जाना पड़ रहा था तो बेटा भी साथ चला गया। चलिए खैर, इनके जाने के बाद मैं लग गई थी अपने काम में। मैंने सबसे पहले लगाए पोचे, क्योंकि अब मैं आलस करती तो सच में मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो जाता। और गाइस बार बार कैमरा को इधर से यानी ट्राइपॉड को इधर से उधर उठाकर रखना, अपने आगे पीछे घुमाना वाकई में थोड़ा परेशानी से भरा होता है। तो इसीलिए मैं काफ़ी चीज़ें स्किप कर देती हूँ। जैसे कि मैं बीच बीच में एक दो चक्कर ऊपर छत पर भी लगा कर आई हूँ, मतलब कपड़ों को देख कर आई हूँ, नहीं तो पोछे लग जाते तो मेरे कपड़ों का काम लटक जाता बीच में ही। चलिए अब मैं फटाफट से पोछे लगा लेती हूँ। चलिए पोछा लग गया है और बस बाहर से मुझे थोड़ा धोना था आज, तो वो मैंने धो दिया है, वाइपर लगा दिया है। चलिए अब मैं नहा धोकर आ गई हूँ दोबारा किचन में। अब मुझे करनी है लंच की तैयारी और इस बीच में ही मैंने दोबारा किचन को भी साफ़ करा था, जो हस्बैंड ने मोजितो बनाते हुए गंदा कर दिया था, और बाथरूम भी साफ़ करा है, नहाई भी हूँ। किचन में तो मैं आ गई थी काफ़ी देर पहले, क्लिप थोड़ा let start करा है। इस दौरान मैंने सब्जी वब्जी जो है काट लिया था और सब्जी में मैं मतलब दोपहर के लंच में मैं बना रही हूँ फटाफट से बनने वाला घिया के साथ चावल। तो चावल भी मैंने भिगो दिए थे अपने काम के करने के बीच में ही, और घिया मैंने काट दी है। बस एक तरफ मैं चावल छोंक दूंगी, एक तरफ छोंक दूंगी घिया। खाना बनके हो गया है रेडी और इस दौरान थोड़ा मैंने आराम कर लिया था। तो हम लोग अब फटाफट खा लेते हैं पहले खाना।
लाइट गई।
खाना पीना खा लिया था और सभी ने थोड़ा थोड़ा कर लिया था आराम, यानी खाना खाने के बाद थोड़ा आलस तो आ ही जाता है। और बस अब मेरा एक ये काम बचा है, कपड़े सूखे कपड़े उतार कर नीचे लेकर जाने हैं, तो अब मैं उसी काम के लिए आ गई हूँ ऊपर। और गाइज़ मैं अपने vlog का करती हूँ यहाँ पर एंड। अगर इससे ज़्यादा मैंने आपको दिखाया तो सच में आप लोग बोर हो जाओगे। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में। अगर आपको मेरा vlog अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए good bye and take care.